फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे कि भगवंत मान सिंह जी ने जो शपथ ग्रहण लिया है, उनकी जो कुंडली बनती है उसके अनुसार उनका कार्यकाल कैसा रहेगा। भगवंत मान जी की जो शपथ ग्रहण कुंडली है उसमें दो बड़े राजयोग बनते हैं और जिससे ये निष्कर्ष निकलता है कि वह अपना कार्यकाल जो है काफ़ी विघ्न और बाधाओं के साथ पूरा करने में सफल रहेंगे। ये पंजाब के जो सीएम हैं भगवंत मान जी, उनकी शपथ ग्रहण कुंडली है और इसमें जो लगन लॉर्ड है वो बुध है, जो कि नाइन्थ हाउस में बैठा है जुपिटर के साथ में, बृहस्पति के साथ में, जो कि फर्स्ट और टेंथ हाउस के लॉर्ड हैं। तो ये एक बहुत बड़ा राजयोग है, भाग्य भाव में बैठ के भाग्य की वृद्धि कर रहा है। साथ ही यहाँ पे जो भाग्य का लॉर्ड है वो अष्टम में चला गया है और विपरीत राजयोग की राजयोग बना रहा है। साथ ही में उसके हैं ट्रिक हाउसेस के जो लॉर्ड हैं सारे एक साथ बैठ गए अष्टम भाव में। तो ये एक बहुत बड़ा विपरीत राजयोग बनता है और विपरीत राजयोग जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा परेशानी, प्रॉब्लम्स देते हैं, लेकिन सक्सेस को डिनाई नहीं करते। यहाँ भी आप देखिए, यहाँ पे जो है छठे भाव का लॉर्ड है मंगल, ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड है शुक्र और अष्टम का लॉर्ड है शनि, तीनों एक साथ बैठे हुए हैं। मंगल अपनी उच्च राशि में है, शनि जो है अपनी खुद की राशि में है और शुक्र जो है अपने मित्र की राशि में है। तो इस तरह से यहाँ पे जो है बहुत बड़ा विपरीत राजयोग बनता है, क्योंकि यहाँ पे शनि और मंगल जो है शत्रु हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम बताते हैं। इतनी आसान नहीं होगी इनको सीएम का कार्यकाल, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आएंगी। साथ ही यहाँ पे राहु की जो दृष्टि है, राहु की जो दृष्टि पड़ती है अष्टम भाव पे, नौवीं दृष्टि पड़ती है, तो उससे प्रतीत होता है कि पंजाब में आ, आ, क्या कहेंगे उसे, गृह युद्ध जैसी, मतलब पब्लिक जो है सड़क पे उतर आएगी, नारेबाजी करेगी, कुछ इस तरह के इनके डिसीजन होंगे उसके खिलाफ। इस तरह की परिस्थितियों का भी सामना करना पड़ सकता है, कानून व्यवस्था भी खराब हो सकती है। यहाँ पे जो इनका तनुकर्मा योग इन नाइन्थ हाउस। जो ये शपथ ग्रहण हुआ है ये हुआ है बुध की होगा में, और बुध यहाँ पे वेल प्लेस्ड है। बुध जो है लगन लॉर्ड है और फोर्थ हाउस लॉर्ड है और ये अपने मित्र की राशि में है, धर्मा कर्मा अधिपति योग में। तो यहाँ पे राजयोग बना रहा है जो कि इंडिकेट करता है कि ये जो सरकार है वो अपना कार्यकाल पूरा कर पाएगी। तो फ्रेंड्स हम देख सकते हैं कि यहाँ पे दो बहुत बड़े बड़े राजयोग बनते हैं, तनुकर्मा योग और विपरीत राजयोग। और ये जो है अपने आप में बहुत बड़े और शक्तिशाली योग होते हैं। तो लगता है भगवंत मान जी का भगवान ने भी साथ दिया है, और जबकि उन्होंने होलाष्टक में शपथ ग्रहण किया है जो कि शुभ नहीं माना जाता अच्छे कार्यों के लिए, लेकिन फिर भी जो शपथ ग्रहण के समय जो कुंडली में इनकी योग बने हैं वो बहुत ही शुभ हैं, जो कि बहुत हाँ ये बात सही है कि इनका जो कार्यकाल है वो आसान नहीं होगा, बहुत मुश्किलों का सामना पड़ेगा, विपरीत परिस्थितियों का सामना करना पड़ेगा, लेकिन फिर भी ये एनी how manage कर लेंगे। तो फ्रेंड्स ये थी भगवंत मान जी की शपथ ग्रहण कुंडली। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.